चलिए sir, section 60 clubbing of income. Clubbing of income का मतलब होता है जो इनकम आपने कहीं और बांट दिया है उस इनकम को आपकी इनकम में दोबारा जोड़ दिया जाएगा, that is clubbing of income. Section 60 क्या कहता है कि अगर आपने कोई भी इनकम किसी और के नाम पे ट्रांसफर कर दिया है और आपका एसेट्स आपके पास ही है, जैसे आपने अपना प्रॉपर्टी आपके नाम पे है और उससे होने वाला रेंटल इनकम किसी और के नाम पे किया है, तो वो रेंटल इनकम उस व्यक्ति की ना मानी जाएगी, आपकी ही मानी जाएगी, क्योंकि सेक्शन 60 यहाँ पे एप्लीकेबल होता है। सेक्शन 60 क्या कहता है आपका? सेक्शन 60 कहता है कि transfer of income without transfer of assets, तो वो इनकम ट्रांसफरर की होगी ना कि ट्रांसफरी की होगी। सर दूसरा सेक्शन, दूसरा सेक्शन आता है हमारा सेक्शन 61। सेक्शन 61 की बात करें तो सेक्शन 61 क्या कहता है? दूसरा सेक्शन 61 कि अगर आपने सेक्शन 60 से बच जाते हो और आप कहते हो कि हमने इनकम भी किसी और को दिया है और एसेट्स भी किसी और को दे चुके हैं, तो ऐसे सिचुएशन में ये बात बिल्कुल ठीक है कि उस इनकम पे उसी को टैक्स देना चाहिए जिसके नाम पे एसेट्स गया और जिसके नाम पे इनकम गया। बट अगर वो एसेट्स जो दिया है वो कंडीशनल हुआ, यानी रिवोकेबल हुआ, अब वापसी आपको मिल जाएगा, ऐसे सिचुएशन में उस पे आपको ही टैक्स देना पड़ेगा जिसने वो इनकम और एसेट ट्रांसफर किया। लेकिन कंडीशन भी कौन से होने चाहिए? सर्टेन, अनसर्टेन नहीं होना चाहिए। अनसर्टेन का मतलब क्या हुआ, आपने अपने फ्रेंड को एक प्रॉपर्टी गिफ्ट कर दिया, बोला जब तक तेरी शादी नहीं होगी ये प्रॉपर्टी तेरी है, तो सर ये उसी को टैक्स देना होगा, ये अनसर्टेन है। सर्टेन का मतलब फिक्स बोल दिया 2024 के दिवाली तक तेरे पास ये प्रॉपर्टी रहेगी, तो सर्टेन है, उस केस में आपको इस पे टैक्स देना पड़ेगा। अगला सेक्शन हमने देखा बहुत इंपॉर्टेंट, माइनर चाइल्ड का। मैंने कहा ये सेक्शन आपके एग्जाम में आएगा। माइनर चाइल्ड के इनकम में क्या है कि आपके बच्चे की कोई भी इनकम होती है, सर बच्चे की इनकम कैसे होगी, आपने ही उसके नाम पे कोई एफडी करा दिया होगा, कोई शेयर्स ले लिया होगा, कोई एलआईसी करा दिया होगा, तो वो इनकम पेरेंट्स में जोड़ा जाता है income tax के अकॉर्डिंग। और पेरेंट्स किसमें, जिसकी इनकम सबसे हायर होगी। और एक बार जिसमें इनकम क्लब हो गया, हर साल उसी में क्लब होता रहेगा। और सर असेसिंग ऑफिसर को अगर आपने कन्विंस कर लिया तो फिर इनकम क्लबिंग बदल भी सकता है। इनकम ऐड होने से पहले 1500 रुपए का आपको डिडक्शन मिलेगा। साथ के साथ clubbing of income minor child में एक्सेप्शन केस है। क्या सर एक्सेप्शन केस है? अगर बच्चा अपने स्किल से पैसा कमाता है, बच्चा अपने हार्डवर्क से पैसे कमा रहा है, बच्चा अगर कोई डिसेबल है, ऐसे सिचुएशन में उसके ऊपर टैक्स वो खुद बच्चा देगा, उसके ऊपर पेरेंट्स नहीं जोड़े जाएँगे। सर इसके अंदर एक बात और ध्यान रखना है कि अगर पेरेंट्स नहीं है चाइल्ड के, ऐसे सिचुएशन में जो उसका देखरेख करता है उसी को उस पर टैक्स देना होगा। चलिए सर अगला था हमारा, इसकी थ्योरी देख लिया हमने। अगला है हमारा, चलिए अगला है, अगर हम पेमेंट करते हैं सैलरी, कमीशन या कोई रेम्यूनरेशन अपने स्पाउस को, और देखा गया कि ये सारी चीजें पेमेंट हो रही है, अगर आपका सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है और वाइफ का क्वालिफिकेशन उसके अकॉर्डिंग नहीं है जितनी उसको सैलरी दे रहे हो, तो वो इनकम उसके हस्बैंड में ऐड कर दिया जाएगा। लेकिन अगर वाइफ की क्वालिफिकेशन है तो उसकी वाइफ को अलग टैक्स देना है और हस्बैंड को अलग टैक्स देना है। दूसरा पॉइंट, अगर आपका हस्बैंड और वाइफ दोनों का ही इसके अंदर सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है तो उस केस में दोनों की जिसकी भी टोटल इनकम ज्यादा होगी सैलरी रेम्यूनरेशन को छोड़कर उसमें एड ऑन कर दिया जाएगा वो सैलरी और कमीशन वाली इनकम। तीसरा पॉइंट इसमें रिमाइंड रखना है, अगर in case of in case of के यहाँ पे सब्सटैंशियल इंटरेस्ट क्या है, मैं सब्सटैंशियल, तीसरा पॉइंट है सब्सटैंशियल इंटरेस्ट क्या है, आपको 20% होल्डिंग करते हो कंपनी में, पार्टनरशिप में 20% आप करिए होल्डिंग या आपके रिलेटिव करें, सभी को जोड़ करके सब्सटैंशियल इंटरेस्ट काउंट किया जाता है। और सब्सटैंशियल इंटरेस्ट में हस्बैंड वाइफ आपस में रिलेटिव होते हैं तो उनके भी शेयर्स को क्या कर लिया जाता है, काउंट कर लिया जाता है। तो यहाँ तक है ये हमारा टोटल।